तो नमस्कार दोस्तों, महासमुंद डिस्ट्रिक्ट में चार विज्ञापन जारी हुए हैं और चलिए बारी बारी से हम चारों को यहाँ पर आपके साथ शेयर करते हैं। तो पहला विज्ञापन देखिए, कार्यालय कलेक्टर महासमुंद जिला महासमुंद भर्ती हेतु विज्ञापन। तो दोस्तों आवेदन मंगाए जा रहे हैं 24 मई से दिनांक 12 जून 2023 सायं पाँच बज के तीस मिनट तक रजिस्टर्ड डाक अथवा स्पीड पोस्ट के माध्यम से। पद क्या है देख लीजिए, sahayak grade 3 है, टोटल पदों की संख्या है 38 और स्टेनोटाइपिस्ट है, इसकी पदों की संख्या है 9। इसके साथ ही वाहन चालक है, वाहन चालक के पदों की संख्या है 5 और भृत्य है, भृत्य के पदों की संख्या है 35। तो ये सभी गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं दोस्तों, अर्थात sarkari naukri है, तो आप इन सब में डाल सकते हैं। चलिए बाकी डिटेल्स क्या है, तो यहाँ देखिए महत्वपूर्ण टिप क्या है, पदों की संख्या परिवर्तनीय है, अर्थात यहाँ पर वेटिंग लिस्ट निकाला जाएगा जो एक साल के लिए वैध रहेगा और उसमें से जो रहेंगे उनको जो है नियुक्ति दी जा सकती है। तो चलिए देखिए देखते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, शैक्षणिक योग्यताएं। sahayak grade 3 के लिए देखिए टेन प्लस टू उत्तीर्ण होना चाहिए, उसके साथ ही एक वर्ष का डाटा एंट्री ऑपरेटर का प्रमाण पत्र होना चाहिए, और सॉरी कहना चाहिए प्रोग्रामिंग या कंप्यूटर का। तीसरा योग्यता है 5000 की डिप्रेशन की स्पीड होना चाहिए। आगे देखते हैं कहाँ कहाँ से जो सर्टिफिकेट मान्य होगा, तो ये देख सकते हैं आईटीआई से पहला, मान्यता प्राप्त बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन तकनीकी विश्वविद्यालय से, वैधानिक रूप से गठित किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय डीम्ड यूनिवर्सिटी इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय भोज से होगी कहना चाहिए, और D O E A C E society New Delhi द्वारा प्रदत्त विभिन्न डिप्लोमा, तो ये सभी जगह से जो डिग्री होगी वो मान्य होगी। स्टेनोटाइपिस्ट के लिए देख लीजिए, तो स्टेनोटाइपिस्ट के लिए टेन प्लस टू वो कंपलसरी है। दूसरा है हिंदी शीघ्र लेखन में 60 शब्द प्रति मिनट की गति चाहिए और गति के संबंध में कौशल परीक्षा ली जाएगी। अगला है मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर प्रोग्रामिंग में एक वर्षीय डिप्लोमा प्रमाण पत्र तथा 5000 की डिप्रेशन का स्पीड चाहिए। और यहाँ पर टीप है, उपरोक्त अर्हता में कंप्यूटर विषय संबंधित परीक्षाओं के उत्तीर्ण प्रमाण पत्र डिप्लोमा उपाधि के लिए सामान्य प्रशासन विभाग के परिपत्र संस्था मान्य होगी। तो संस्था कौन से मान्य होगी अभी हमने ऊपर में देखा है। वाहन चालक के लिए देख लीजिए, तो वाहन चालक के लिए आठवीं उत्तीर्ण होना चाहिए और साथ में उनके पास वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए फोर व्हीलर का। भृत्य के लिए पांचवी कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। जिन आवेदकों को छत्तीसगढ़ शिक्षा विभाग द्वारा ली जाने वाली पांचवीं आठवीं परीक्षा में प्राप्तांकों के प्रतिशत के स्थान पर ग्रेडेशन दिया जाना निर्धारित, ऐसे आवेदकों को आवेदन करते समय ग्रेड अंकित करना अनिवार्य होगा। ग्रेड से प्रतिशत की गणना नीचे दर्शाए अनुसार होगी। ए ग्रेड तो नब्बे प्रतिशत, बी ग्रेड तिहत्तर प्रतिशत, इस प्रकार से होगी। आयु सीमा की बात कर लें तो निर्धारित आयु सीमा सामान्य प्रशासन विभाग के परिपत्र क्रमांक इतना दिनांक के अनुसार छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी को अधिकतम आयु 40 वर्ष निर्धारित है और विशेष वर्गों के लिए आयु सीमा में छूट जो है यथावत रहेगी, किंतु सभी छूट मिलाकर 45 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। ये महत्वपूर्ण बात है।
ठीक है, 45 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। और आयु की गणना कब से की जाएगी? तो आयु की गणना की जाएगी 1 जनवरी 2023 के आधार पर। ये आप नोट कर लीजिए, आयु की गणना जो है 1 जनवरी 2023 के हिसाब से की जाएगी। अगली महत्वपूर्ण बात देखिए, आवेदन पत्र भरने संबंधी शर्तें, निर्देश एवं जानकारी। प्रत्येक पद के लिए पृथक पृथक आवेदन करना होगा। आवेदक लिफाफे के ऊपर आवेदित पद का नाम, जाति, वर्ग तथा पता जो है सब स्पष्ट अंकित करेंगे। साथ ही अभ्यर्थी को स्वयं का पता लिखा पाँच रुपये का डाक टिकट लगाकर खाली लिफाफा नौ बाई चार के आकार का अनिवार्य रूप से आवेदन के साथ संलग्न करना होगा, जिससे आपका जो है काला प्लेटर आएगा। आवेदक को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना अनिवार्य है। रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए। आयु सीमा में छूट के संबंध में वैध प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगली महत्वपूर्ण बात देखिए, आवेदन पत्र में नियत स्थान पर स्वयं के द्वारा सत्यापित नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटो का अनिवार्य रूप से चिपकाएं। आवेदक को आवेदन प्रमाण पत्र के साथ शैक्षिक योग्यता, तकनीकी अर्हता द्वारा सक्षम अधिकारी द्वारा जारी निवास प्रमाण पत्र, जाति, रोजगार पंजीयन, अन्य स्वयं के द्वारा सत्यापित प्रति संलग्न करना अनिवार्य होगा। और आपको जो है ना आवेदन पत्र निर्धारित प्रपत्र दिनांक 24 मई से 12 जून को सायं 5:30 बजे तक कहाँ पहुंचना चाहिए? कार्यालय कलेक्टर वित्त स्थापना कक्ष क्रमांक 19 बीटीआई रोड महासमुंद जिला महासमुंद, इस पते पर पहुंचना चाहिए। अर्थात आपको अपने जो लिफाफे है उसके ऊपर ये चीज़ लिखना पड़ेगा। यहाँ पर फिर एक बार देख लीजिए, पदों की संख्या कमी वृद्धि हो सकती है। विज्ञापन दिनांक से आगामी एक वर्ष तक किन्हीं भी कारण से उत्पन्न रिक्तता इस भी विज्ञापन से प्राप्त पात्र आवेदकों से नियमानुसार भरी जाएगी। याद रखिए ना, एक वर्ष तक ये जो है प्रतीक्षा सूची ये मान्य होगी और उत्पन्न जो भी रिक्ति होगा, रिक्तता होगी, उसे इसी विज्ञापन से प्राप्त आवेदकों से नियमानुसार भरी जा सकेगी। ये आप ध्यान रखिएगा। चयन प्रक्रिया की बात कर लेते हैं। चलिए, चयन कैसे होगा? तो देखिए, न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता जो है हायर सेकेंडरी है, 60 अंक का होगा। इसमें से कुल प्राप्तांक के प्रतिशत के 60% के बराबर, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए किसी ने आ, कहना चाहिए 80% अंक लाया है, तो उस 80 का 60% निकाला जाएगा, उसको 60 अंक माना जाएगा, ठीक है। 80 का 60% जितना भी आएगा ना, तो उसको 60% अंक माना जाएगा। और उसके बाद कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग का 5000 की डिप्रेशन की जो संबंध में कौशल परीक्षा ली जाएगी, उसमें जो अंक मिलेगा उन दोनों को जोड़कर आपकी क्या तैयार की जाएगी, मेरिट सूची तैयार की जाएगी, ठीक है। उपरोक्त कुल निर्धारित 100 अंक के मेरिट के आधार पर चयन की कार्यवाही की जाएगी। प्रायोगिक कौशल परीक्षा में प्राप्तांकों में से 50% अंक कम से कम 20 अंक प्राप्त करने वाले उम्मीदवार चयन के योग्य माने जाएंगे, ठीक है। 40 का 50% मतलब 20 अंक पाना ही है उसको, तभी बात बनेगी, ठीक है। एक बार और समझ लीजिए, मान लीजिए आपने बारी में 50% आए हैं, तो 50 का 60% कितना होगा, 30 होगा। तो 30, और मान लीजिए आपको इसमें 20 अंक मिला, तो 30 20 कितना हुआ, 50 अंक। आगे बढ़ते हैं। स्टेनोटाइपिस्ट जो है उसके लिए भी सेम चीज़ है, कोई अलग नहीं है।
तो इसको हम दोबारा नहीं पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। वाहन चालक के लिए देख लीजिए, तो वाहन चालक के लिए क्या है, सत्तर अंक निर्धारित शैक्षिक अर्हता के कुल प्राप्तांक के प्रतिशत के सत्तर परसेंट के बराबर होगा और तीस अंक होगा वाहन चालन दक्षता में, कुल कितना, सौ अंक। और भृत्य जो है नियुक्ति प्राधिकारी द्वारा गठित चयन समिति के आधार से चयन की कार्यवाही पूर्ण की जाएगी और निर्धारित शैक्षिक अर्हता कक्षा पांचवीं उत्तीर्ण कक्षा में प्राप्त अंकों के मेरिट के आधार पर क्या है, किया जाएगा। अन्य महत्वपूर्ण जानकारी जो है आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, जो कि महासमुंद जिला के वेबसाइट पर उपलब्ध है। और हम चलते हैं दूसरे विज्ञापन की ओर। तो दूसरी नियुक्ति भी जिला आयुर्वेद अधिकारी महासमुंद से निकली हुई है और यहाँ पर है कार्य औषधालय सेवक, मसाजर, पुरुष, महिला, ward boy, rasoiya, kitchen servant, sweeper के पद पर सीधी भर्ती है। आवेदन कब तक पहुँचना चाहिए? 20 जून शाम के साढ़े पाँच बजे तक रजिस्टर्ड स्पीड पोस्ट के द्वारा आमंत्रित किए जाते हैं। पदों की संख्या आप देख सकते हैं, पदों की संख्या कम है, कुल 16 पद हैं और लगभग सभी जो है मुक्त हैं। इसमें जो भी है आप यहाँ से देख पाएंगे। शैक्षिक अर्हता तो औषधालय सेवक हेतु कितना है देख लीजिए, आठवीं उत्तीर्ण, मसाजर आठवीं उत्तीर्ण, शारीरिक रूप से दिव्यांग न हो, ऊंचाई इतना होना चाहिए। सरल क्रमांक चार चौकीदार केवल पुरुष, सरल क्रमांक पाँच वार्ड बॉय, सरल क्रमांक छह रसोईया, इन सभी के लिए आठवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। आयु की सीमा जो है अधिकतम आयु पैंतीस वर्ष, पाँच वर्ष की छूट प्रदान की जाएगी स्थानीय निवासियों के लिए, इसलिए फलस्वरूप अधिकतम आयु सीमा कितनी, चालीस वर्ष। चयन की प्रक्रिया कैसी होगी? तो दोस्तों चयन की प्रक्रिया देख लीजिए। यहाँ पर चयन आठवीं में प्राप्त अंकों के मेरिट के आधार पर किया जाएगा। यहाँ देख सकते हैं, यदि कोई अभ्यर्थी न्यूनतम शारीरिक और योग्यता के मापदंडों को पूर्ण नहीं करता है तो उसे अंतिम चयन सूची में स्थान नहीं दिया जाएगा। अंतिम तिथि कब मिलना चाहिए आपको और कहाँ भेजना है? तो कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी महासमुंद छत्तीसगढ़ शासकीय यूनानी औषधालय भवन वार्ड नंबर छब्बीस, इस पते पर आपको भेजना है। अर्थात जो लिफाफा है उसके ऊपर ये लिखाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, बाकी सब जो डिटेल्स है आप पढ़ लीजिएगा। मैंने महत्वपूर्ण बातें जो है आपको बता दी है। ये आवेदन का प्रारूप है। अब चले चलते हैं चौथे विज्ञापन पर। तो चौथा विज्ञापन है कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी शिक्षा विभाग में संविदा भर्ती विज्ञापन निकला हुआ है और यहाँ पर इस छः विद्यालयों में 24 पदों की दर से कुल एक सौ चौवालीस जो पद है उसके लिए आवेदन मंगाए गए हैं। कहाँ पर? तो आत्म स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विश्वविद्यालय प्रबंधन समिति के द्वारा। तो यहाँ पर पदों की संख्या देख सकते हैं, हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, इस प्रकार से। न्यूनतम शैक्षिक अर्हता देख लीजिए तो बीएड होना चाहिए और संबंधित विषय में पीजी होना चाहिए, मिनिमम सेकंड डिवीजन। तो इस प्रकार से पदों की संख्या है। वेतन चालीस हज़ार के आसपास है आपके पास और इसमें सहायक शिक्षक, व्यायाम शिक्षक, कंप्यूटर शिक्षक, शिक्षक बहुत सारे शामिल हैं।
तो कुल पदों की संख्या है यहाँ पर एक सौ चवालीस। आवेदन कब पहुँचना चाहिए तो देखो, नियुक्त किए जाने हेतु योग्यताधारी आवेदकों से ऑनलाइन गूगल लिंक के माध्यम से संविदा भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन 18 मई 2030 से 31 मई 2023 को रात्रि 12 बजे तक आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। निर्धारित तिथि में जो है और विज्ञापन का अवलोकन एवं ऑनलाइन आवेदन हेतु तो लिंक जिले के वेबसाइट पर उपलब्ध है, अर्थात W W dot Mahasamund dot G O V dot in पर आपको ऑनलाइन आवेदन या करना है। ख्याल कीजिए दोस्तों, ये ऑनलाइन आवेदन करना है, इसके लिए ऑफलाइन नहीं है, इस चीज़ को ख्याल कीजिएगा। और इस प्रकार से देख लीजिए, आवेदक जिला शिक्षा कार्यालय के गूगल फॉर्म लिंक कुछ इस प्रकार से है, ये देख सकते हैं। आपको ये अपने आईपी एड्रेस अर्थात एड्रेस बार पर टाइप करना होगा। डाक से प्राप्त आवेदन जो है वो मान्य नहीं होंगे। पंजीकृत डाक अथवा ऑफलाइन आवेदन अमान्य है। विज्ञापित पदों पर चयन निम्नानुसार विभिन्न परीक्षा के अधिभार के आधार पर किया जाएगा। देख सकते हैं, पदनाम व्याख्याता दसवीं नहीं उसमें गिने, बारहवीं के बीस परसेंट अधिभार, स्नातक का तीस परसेंट, स्नातकोत्तर का पचास परसेंट, कुल कितना सौ अंक। तो इस प्रकार से अधिभार जो है लेकर आपका मेरिट लिस्ट जो है तैयार किया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आवेदक सुनिश्चित करें कि उनकी कक्षा दसवीं एवं समस्त उच्चतर कक्षाएं अंग्रेजी माध्यम से उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। केवल हिंदी व संस्कृत के व्याख्याता के लिए कक्षा दसवीं एवं समस्त उच्चतर कक्षा में अंग्रेजी माध्यम बंधनकारी नहीं होगा। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। अगला चलते हैं चौथी नियुक्ति पर। तो चौथी है कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास शाखा महासमुंद से निकली हुई है और यहाँ पर आपको जो है अंतिम तिथि है 31 मई 2023 तक रजिस्टर्ड स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन जो है आमंत्रित किए जाते हैं। और आवेदन क्या चीज़ है देख लीजिए। तो यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर एक पद है और तीन पद sahayak grade 3 के हैं और भृत्य है एक पद। याद रखिए ना, ये जो पदों की संख्या परिवर्तनीय है, अर्थात बाद में ये पद बढ़ गए तो वेटिंग लिस्ट से नियुक्ति होनी है। तो यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर हेतु योग्यता देख लीजिए, तो टेन प्लस टू उत्तीर्ण और डाटा एंट्री ऑपरेटर का आ, हिंदी में डिप्लोमा आठ हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा। sahayak grade 3 के लिए, ग्रेड थ्री के लिए देख लीजिए, sahayak grade 3 के लिए पहला टेन प्लस टू उत्तीर्ण, दूसरा डाटा एंट्री ऑपरेटर, तीसरा जो है की डिप्रेशन।
नियमित भृत्य पद हेतु न्यूनतम शैक्षिक अर्हताएँ तो देख लीजिए, किसी मान्यता प्राप्त मंडल से कम से कम पांचवी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए भृत्य पद के लिए। महत्वपूर्ण निर्देश देख लीजिए। अभ्यर्थी के पास उपरोक्त आवश्यक शैक्षिक अर्हताओं में अन्य जो अर्हता आवेदन करने हेतु निर्धारित अंतिम तिथि तक पारित करना आवश्यक है। मतलब आज के डेट में आप कहना चाहिए वो धारित करते हैं, वो योग्यता तब आप डालेंगे। निर्धारित आयु सीमा 18 से 35 वर्ष है और नियमानुसार जितने भी छूट है वो सब मिलेगी। चयन प्रक्रिया कुछ इस प्रकार से होना है। विज्ञापित पद के लिए निर्धारित आवश्यक शैक्षिक अर्हताएं न्यूनतम है। इन योग्यताओं के होने से ही उम्मीदवार समान अंक स्थिति में उम्र को वरीयता दी जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, इस तरह से ये चारों विज्ञापन निकले हुए हैं, आप इसमें फॉर्म डाल सकते हैं। आज है छब्बीस मई, जब आप ये देख रहे होंगे तो सत्ताईस मई हो चुका होगा। आप डालेंगे तो तीन दिन में आराम से जो है रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट पहुंच जाता है। आप बिल्कुल यहाँ डाल सकते हैं। इस चारों आवेदन में कहीं पर आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और, और ऐसे जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो में बने रहिए। धन्यवाद।